अभी देखो ये मैप है special economic zones का। Special economic zones बनाए गए। 1991 में लिबराइजेशन हुआ और देश में उदारीकरण की नीति आई, विदेशों से पैसा को भारत में लाने को प्रोत्साहित किया गया और वहां पर यह कहा गया कि भाई आप निवेश करो, आपको रियायत हम देंगे, जमीन हम देंगे, सुविधा हम देंगे, कनेक्शन हम देंगे, सब कुछ देंगे। लेकिन इसके लिए सेज भी बनाया गया। मतलब पूरे देश में ये तुम लोग स्पॉट्स देख रहे हो ना, ये सब सेज के स्पॉट्स हैं। ये देखो कितने सेज हैं, देख रहे हो बात यहाँ पर। तो इतने सारे सेज, बिहार में एक भी सेज नहीं है। वो खाली पटना राजधानी का बना हुआ सेज नहीं है वहां पर, पटना में कोई सेज नहीं है, ठीक है। और ये सारे इतने सारे सेज बनाए गए। सेज मतलब special economic zone. यहां पर टैक्स रिबेट होता है, 5 साल तक ये नहीं लगेगा, 10 साल तक इनकम टैक्स नहीं लगेगा, लगेगा इनकम टैक्स तो इतना परसेंट लगेगा, मतलब बाकी जगह अगर लग रहा है 25% यहाँ पे लगेगा 10%। इस तरह का रिबेट दिया गया सेज में। बिहार में कोई भी सेज नहीं बना। और ये देखिए एक सेज की ही तस्वीर है। ये कई सारे सेज का मैं आपको मॉडल दिखा रहा हूं, लेकिन जो सेज होते हैं वहां पर इंडस्ट्री को, IT sector को, सबको बहुत ज्यादा अवसर दिया जाता है। क्यों हम लोग अपने यहाँ सेज नहीं बनाए? खैर अच्छी बात यह हुई कि मुख्यमंत्री ने कहा कि भाई बिहार सिर्फ सेज नहीं चाहता है, पूरा का पूरा बिहार को ही विशेष राज्य बना दीजिए, क्योंकि जैसे उत्तराखंड है या हिमाचल है या नॉर्थ ईस्ट है, उसको स्पेशल स्टेटस दिया गया। क्यों? वो पहाड़ी राज्य है, वहां पर उद्योग लगाना, इंडस्ट्री लगाना आसान काम नहीं है। लेकिन चूंकि रिबेट मिल गया तो आज उत्तराखंड में सिर्फ एक पंतनगर हम उठा लें तो पंतनगर में इतनी सारी फार्मा की फैक्ट्रियां लग गई कि उसका रेवेन्यू कई गुना बढ़ गया। ऐसे ऐसे सभी स्टेट्स में, हिमाचल में, सब जगह बहुत ज़्यादातर फार्मा कंपनियां और अलग अलग कंपनियां उन्होंने वहां पे मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर दिया क्योंकि उनको टैक्स रिबेट मिल गया। बिहार में लेकिन एक भी सेज। हाँ, अब बात उठी कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा, लेकिन इसमें भी क्या हो रहा है, सिर्फ राजनीति हो रहा है, क्योंकि जिनको देना है वो जब सत्ता में आते हैं तब भी वो देते नहीं है। अब भाजपा बिहार में साथ में नहीं है, केंद्र में उसकी सरकार है, क्या बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलेगा? बहुत मुश्किल है। लेकिन अगर दे दें हमारे प्रधानमंत्री, अगर मुख्यमंत्री की मांग को मान लें और विशेष राज्य का दर्जा दें तो निश्चित रूप से बिहार को इसका लाभ मिलेगा। लेकिन बात यही उठती है फिर लास्ट में कि जिन राज्यों को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला वो भी प्रतियोगी रूप से कॉम्पिटिटिव वे में अपने आप को आगे लाने में सफल हो गए। तो हम लोग को विशेष राज्य का दर्जा मिलेगा तभी सफल होंगे। माने तुमको एग्जाम में पास करने के लिए हम बोले कि 20-20 नंबर ग्रेस मार्क्स मिलेगा सीमेंस के बच्चों को, तभी पास करोगे कि बिना ग्रेस मार्क के भी पास कर सकते हो? यही बात यहां पर आ रही है।